नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने एंड्रॉइड मोबाइल से अपने नाम का डीजे मिक्सिंग सॉन्ग बना सकते हो। तो अगर आपको जाना है तो ये वीडियो देखते रहिए। सो गाइस, इसके लिए आपको दो एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी। पहला तो ये है टेक्स्ट टू स्पीच का, इससे हम अपना वॉइस बनाएंगे डीजे वॉइस, और दूसरा जो है क्रॉस डीजे, इससे हम जो remix करेंगे अपने सॉन्ग को अपने नाम के साथ। तो इन दोनों की लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो या फिर आप प्ले स्टोर का भी यूज कर सकते हो। सबसे पहले हम ओपन करेंगे इस एप्लीकेशन को जो है टी टू एस, इसका मतलब है टेक्स्ट टू स्पीच, है ना, टेक्स्ट टू वॉइस बन जाएगा। उसके बाद ये आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पर, यहाँ पर आपको टेक्स्ट डालना है जो आप बनाना चाहते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर, आ, डीजे, डीजे सुभाष बनाऊंगा, आप जो है डीजे रवि, डीजे कुछ भी आप बना सकते हो अपने अनुसार। सो मैं यहाँ पर जो है लिख दूंगा और उसके बाद आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा ये प्ले का, इस पे आपको क्लिक करना है, जैसे कि सुन लेना है कि कैसा आपको बनाइए। तो मैं प्ले करता हूं,
DJ Subhash.
तो आप देख सकते हो ये बोला डीजे सुभाष। इस तरीके से आप जो है बना सकते हो, है ना।
DJ Subhash.
अब देखिए यहाँ पर ऊपर आपको ऑप्शन देखने को मिलता है थ्री डॉट्स का, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप जो है वो इसको सेव कर सकते हो। सेव हो गई। अब यहाँ पर सेव करने के लिए ये जो नीचे ऑप्शन देखने को मिलता है एक्सपोर्ट एज ऑडियो फाइल, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो तीन चार ऑप्शन है, वेब और एमपी थ्री। आपको वेब पे क्लिक करना है क्योंकि अगर एमपी थ्री में आप इसको जो है वो करोगे तो मैं इस पे क्लिक करता हूँ एमपी थ्री वाले पे। ये बोल रहा है कि आपको अलग से एक एप्लीकेशन जो है डाउनलोड करना पड़ेगा इसको कन्वर्ट करने के लिए, इसको जो है बनाएगा एमपी थ्री में। तो इसके लिए आपको वेब पे इसे सेव कर लेना। देख सकते हो वेब में वेब वाले पे क्लिक कर रहा हूँ, वेब में सेव हो गया। उसके बाद ये बोल रहा है कि कहाँ कौन से फोल्डर में इसको सेव करना है, तो मैं इसको जो है वो डीसीआईएम फोल्डर में सेव कर लेता हूँ। आप देख सकते हो, है ना, तो ये सेव हो गया। तो आप देख सकते हो ये सेव हो गया, यहाँ से मैं ओपन भी कर सकता हूँ। अब आपको एक काम करना है, ये जो हमारी फाइल सेव हुई है ये है वेब फॉर्मेट में सेव हुई है, हमें इसे एमपी थ्री में करना होगा। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो मैं आ चुका हूँ उस फोल्डर में जिस फोल्डर में हमने जो है वो अपनी वॉइस को जो है वो सेव किया था, वॉइस टेक्स्ट वाले को, है ना। तो ये है गाइस, आप देख सकते हो ये है। तो इस पे क्लिक करना और इसको रीनेम करना है। चलिए मैं रीनेम कर लेता हूँ। और रीनेम करते वक्त आपको ध्यान रखना है ये जो नीचे, आ, दिखाई दे रहा है डॉट वेब, इसकी जगह आपको डॉट एम पी थ्री कर देना है, एम पी थ्री, जिससे कि एम पी थ्री में आ जाए तो फाइल हमारी सपोर्ट करेगी। ओके कर देते हैं। ओके,
तो मेरे वाली ऑलरेडी नाम होने की वजह से सेव नहीं हुई, तो आप देख सकते हो इस साइड में जो है वो ये पहले से इसमें थी इसलिए नाम सेव नहीं हुआ। आप वाले में एम पी थ्री का नाम सेव हो जाएगा अगर आप जो है नाम चेंज करते हो और एम पी थ्री में फॉर्मेट में हो जाएगा।
अब हमें ओपन करना है ये दूसरी वाला एप्लीकेशन जो है क्रॉस डीजे, इसको आप ओपन कर लीजिए। ये ओपन हो गया। ऊपर ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पर प्लस का आइकन है और यहाँ पर प्लस का आइकन है। इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके वो म्यूजिक ले लेंगे जिस म्यूजिक को हम जो है वो remix करके अपना जो डीजे वॉइस उसमें डालने वाले हैं। तो मैं अपने इस जो है म्यूजिक को ले लेता हूँ, आप देख सकते हो इस म्यूजिक को मैं ले रहा हूँ। आप अपना अनुसार कोई म्यूजिक ले लीजिएगा। आप देख सकते हो ये म्यूजिक आ गया है, यहाँ से मैं प्ले कर सकता हूँ और सब कुछ कर सकता हूँ। अब की बार ये जो प्लस का आइकन है इधर वाला, इस पे क्लिक करना है और वो हमारी जो वॉइस थी वो ले लेनी है। चलिए मैं अपने फोल्डर में ले लेता हूँ। यहाँ पर क्लिक करेंगे और जो फोल्डर है उसमें जाएंगे और अपना जो, जो भी है ना वो यहाँ से ले लेंगे। मेरा जो है वो डीएमसी फोल्डर में हमने सेव किया था, तो ये रहा मेरा वो वॉइस जिसको मैंने सेव किया था एमपी थ्री फॉर्मेट में, ये आ गया। और उसके बाद मैं यहाँ से प्ले कर सकता हूँ। अब देखिए जो इसको आप REMIX कर रहे हो तो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ से प्ले करना है और उसके बाद जहां जहां आपको अपना वॉइस देना है डीजे वाला, वो उसके बाद ये प्ले करना है। जैसे कि मैं आपको अभी प्ले करके दिखा देता हूँ। ये गाना प्ले हो गया हमारा। तो गाइस यहाँ से हमारा गाना प्ले हो गया। अब जो इसको अगर बीच में आपको देना है तो इस पे क्लिक करना है, जो हमारा डीजे सुभाष वाला प्ले हो जाएगा। अभी मैंने वॉल्यूम कम करके रखी है, मैं आपको दिखाऊंगा। तो मैं जो है सबसे पहले वॉल्यूम पूरी कर लेता हूं, उसके बाद आपको करना है। सबसे पहले आपको मैंने बता दिया किस तरीके से REMIX करना है। अब इस सॉन्ग को आपको प्ले करना है, उसके बाद जहां जहां अब ये बजता रहेगा गाना और जहां जहां जो है वो आपको अपना वॉइस टैग देना है, जैसे डीजे सुभाष देना है, वो यहाँ पर आपको जो है प्ले करना है, जिससे कि ये जो इसमें REMIX, REMIX हो जाए। अब इसके लिए आपको क्या करना है, ये जो वाला बटन है इस पर क्लिक करना है, सेटिंग का ये, इस पे क्लिक करने के बाद ये रिकॉर्ड का बटन देखने को मिला है, इस पे आपको क्लिक करना है। लेकिन गाइज मैं आपको एक बात पहले बता दूं कि अगर आप इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे तो ये रिकॉर्ड वाला बटन आप वाले सॉफ्टवेयर में एप्लीकेशन में नहीं होगा। तो इसके लिए आप जो वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है उससे ही डाउनलोड करें ताकि जो आप ये रिकॉर्ड वाला बटन आ जाए। तो रिकॉर्ड करने के लिए इस रिकॉर्ड वाले बटन पे हम क्लिक कर देंगे। रिकॉर्ड वाले बटन पे क्लिक करने के बाद ये जो है रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगा। अभी आपको क्या करना है, ये जो पहले वाला म्यूजिक है इसको जो प्ले करना है और उसके बाद जहां जहां करना है ये करनी है। चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूं।
DJ Subhash. DJ Subhash. DJ Subhash.
तो गाइज देख सकते हो मैंने वॉल्यूम कम कर दिया और ये जो गाना हमारा शुरू हो गया। अभी इसमें जो अगर आप इफेक्ट देना चाहते हो तो इसके लिए आपको ये जो इफेक्ट वाला बटन है इस पे क्लिक करना है और जो हमारा इफेक्ट देना है। चलिए मैं वॉल्यूम कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ इफेक्ट कैसे देते हैं। तो गाइज आप देख सकते हो मैंने इस तरीके से इफेक्ट दे दिया। अभी इफेक्ट देने के बाद आपको क्या करना है वो मैं चलिए आपको बता देता हूँ। इफेक्ट देने के बाद अब देखिए यहाँ से आपको अगर चाहते हो कि आप वाले जो डीजे वाली मेरे मिक्स वाली है उसका वॉल्यूम ज्यादा हो और गाने का कम हो, तो इसके लिए आप जो है इसका इस्तेमाल करोगे। जिसकी तरफ करोगे वो गाना उसी तरफ जो है ज्यादा बजेगा। अब जिस तरफ कम करोगे ना वो कम होगा। तो आप देख सकते हो।
DJ Subhash. DJ Subhash.
DJ Subhash.
तो इस तरीके से जो आपको पूरा जो गाना REMIX कर लेना है और जब आपको लगे कि आपका गाना पूरा हो चुका है, अब उसको सेव करने की बारी है। अब इससे पहले कुछ और इफेक्ट आप अगर आप देना चाहते हो ये भी आप दे सकते हो, लेकिन ये सेटिंग मुझे ज्यादा छेड़खानी नहीं करनी है, सही है मुझे लग रहा है। अगर आपको लगे कि सही नहीं है तो आप जो इसका इस्तेमाल कर सकते हो, ये भी कुछ दिया गया है, है ना। अब मान लीजिए आपको गाने को जो पीछे करना है, है ना, तो इसके लिए क्या करोगे वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद गाना हमारा सेव हो जाएगा, उसको भी हम देखेंगे। अगर गाने को आपको जो पीछे करना है तो इसलिए जो ये वाला बटन देखने को मिलता है, आ, ये जो सीढ़ी है इसको जो इस तरीके से घुमाना है, तो इस तरीके से जो बैक आ जाएगा। अभी जो हमारा गाना पूरा तरीके से REMIX हो चुका है, अब इसको बारी है सेव करने की। सेव करने के लिए सेटिंग वाले बटन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद देख सकते हो ये सेव रिकॉर्ड हो रहा है, इस पे फिर से क्लिक कर देंगे तो ये हमारी जो रिकॉर्डिंग है वो सेव हो चुकी है। अब इस रिकॉर्डिंग को देखने के लिए ये जो रिकॉर्ड के सामने थ्री लाइन्स है इस पे क्लिक करेंगे और वहां सो सब कुछ आ जाएंगे जो हमने बना के रखे हैं। यहाँ से आप इसको प्ले कर सकते हो, जैसे मैं प्ले करके दिखा देता हूँ।
DJ Subhash.
तो इस तरीके से आप जब पूरा गाना REMIX कर सकते हो और यहाँ से इस गाने को थोड़ा बहुत एडिट आपको करना है तो वो आप कर सकते हो और यहाँ से शेयर कर सकते हो। तो इस तरीके से जो है आपका पूरा बनकर तैयार हो जाएगा ये और गाना जो REMIX आपने कर ही लिया। सो गाइज ये था आज का हमारा वीडियो। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब करना, पास में आने वाले घंटे को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।